जय हिंद दोस्तों, आज की हमारी वीडियो bsc एग्रीकल्चर के 1st semester के Agronomy सब्जेक्ट की है। आज की वीडियो का हमारा पहला Topic है फसल की मंडाई यानी thresing of crop। दूसरा Topic है method of threshing यानी manual threshing, threshing by animal, threshing by machine. दोस्तों साथ में हम ये भी जानेंगे कि जो Manual Threshing है और जो thresing by animals है, इसको Traditional Method क्यों कहते हैं। तो आइए दोस्तों सभी को एक एक करके समझ लेते हैं। हमारा पहला Topic जैसे हमने बताया थ्रेसिंग यानी मंडाई। तो दोस्तों इसे गौर से समझना और साथ में इसको नोट भी करते रहना। तो दोस्तों मंडाई की क्रिया फसल की कटाई यानी हार्वेस्टिंग के बाद की जाती है। कटाई के बाद फसलों को अच्छी तरह से सुखा लेते हैं, जिससे कि फसल अवशेषों को दानों से अलग किया जा सके। फसल अवशेषों को दानों से अलग करने की क्रिया को ही मंडाई कहते हैं। दोस्तों इसे एग्जाम्पल से समझो। जैसे मान लो किसी किसान ने अपनी जो फील्ड है उसमें गेहूं की फसल लगाई। दोस्तों जो गेहूं की फसल है जब वो बड़ी होगी तो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो पक्के तैयार हो जाएगी। जब वो पक्के तैयार हो जाएगी तो सबसे पहले उसकी हार्वेस्टिंग की जाएगी यानी कटाई की जाएगी। दोस्तों जो मंडाई यानी जो थ्रेसिंग की क्रिया होती है वो हार्वेस्टिंग के बाद होती है। तो उसके बाद किसान क्या करेगा, जो अपनी फसल है उसको अच्छे से सुखा लेगा। सुखाने के बाद क्या करेगा कि या तो वो मशीन की सहायता से या फिर अपने हाथों की सहायता से या जानवरों की सहायता से जो अपनी फसल है उसको दानों से अलग करेगा, या आप ऐसा कह सकते हैं कि अनाज से अलग करेगा। जैसे हमने ऊपर एग्जाम्पल दिया है गेहूं का, जब आपकी गेहूं फसल तैयार हो जाएगी किसान उसको काट लेगा। काटने के बाद क्या करेगा किसान, उसको मशीन में डालेगा, यानी जो गेहूं निकालने की मशीन होती है, ये जो थ्रेसिंग मशीन होती है उसमें वो डाल देगा। जब वो मशीन में जब गेहूं की जो फसल अवशेष हैं, दोस्तों फसल अवशेष का मतलब होता है जो आपकी फसल के पौधे हैं उन्हीं को हम फसल अवशेष बोलेंगे। जब वो मशीन के अंदर जाएंगे तो क्या होगा कि उनसे गेहूं अलग हो जाएगा और जो भूसा है वो अलग हो जाएगा। दोस्तों ये जो गेहूं और जो भूसा अलग हो रहा है इसी प्रक्रिया को मंडाई या थ्रेसिंग कहते हैं। या अगर आसान शब्दों में कहा जाए तो जो आपके फसल अवशेष होते हैं उनसे दानों को अलग करने की प्रक्रिया को ही मंडाई या थ्रेसिंग कहते हैं। अब दोस्तों हम ये देख लेते हैं कि इसके कितने प्रकार हैं। तो इसके तीन प्रकार हैं। पहला आपका आता है Manual Threshing। दोस्तों जो Manual Threshing होती है उसमें जो किसान होता है वो हाथों की सहायता से थ्रेसिंग की क्रिया करता है। कैसे करता है तो आगे हम आपको एक एग्जाम्पल से बिल्कुल क्लियर कर देंगे। तो फसलों को अच्छे से सुखाने के बाद किसान हाथों की सहायता से फसल अवशेषों को किसी कठोर चीज पर मारता है, जिससे जो दाने होते हैं वो फसल अवशेषों से अलग हो जाते हैं। दोस्तों जो Manual Threshing है उससे कुछ एग्जाम्पल भी हमने आपके लिए दिए हैं, जैसे कि धानों की मंडाई हो गई, उड़द की मंडाई हो गई। अब एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं कि Manual Threshing कहते किसको हैं। तो दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये जो लेडीज हैं इनके हाथों में प्याल है, यानी धान के अवशेष हैं, सॉरी धान के जो फसल अवशेष होते हैं वो हैं। तो अब ये क्या करेंगी कि ये वाला जो एरिया यानी जो आगे वाला एरिया जिसको हम बाली कहते हैं, ये जो बाली वाला एरिया है इसको एक कठोर पदार्थ या कठोर चीज जिसे हम ड्रम कहते हैं इन पे ये मारेंगी, जिस वजह से क्या होगा, इनमें जो धान है वो जो आपका ये वाला जो एरिया है यानी जो प्याल जिसको हम बोलते हैं उससे अलग हो जाएंगे। दोस्तों इसी यही वाला जो method होता है, यानी जब जो किसान होता है वो हाथों की सहायता से मंडाई की क्रिया करता है, तब हम उसको बोलते हैं कि वो Manual Threshing है। दोस्तों नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं कि आपकी जो थ्रेसिंग होती है वो जानवरों के द्वारा कैसे होती है, यानी थ्रेसिंग बाय एनिमल। तो इस विधि में फसलों को सुखाने के बाद एक स्थान पर इकट्ठा कर लेते हैं और फिर उसके ऊपर बैलों को या अन्य जानवर को चलाते हैं, जिससे दाने फसल अवशेषों से अलग हो जाते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल भी हैं, जैसे आपकी सरसों की मंडाई की जाती है, अलसी की मंडाई की जाती है और उड़द की। दोस्तों इसे और क्लियर करने के लिए हम एक एग्जाम्पल से आपको समझा देते हैं। जैसे मान लो दोस्तों आपका जो किसान है उसने क्या किया, अपनी उड़द का जो फील्ड है उसमें से उड़दों की कटाई की और उसको एक स्थान पे इकट्ठा कर लिया। दोस्तों जब उसने इकट्ठा किया उससे पहले उड़द को अच्छे से सुखा लिया है। सुखाने के बाद जब वो उसको एक स्थान पे डाल देगा उसके बाद वो क्या करेगा, ये जो एरिया है उस पर जो अपने जानवर हैं, जैसे मान, मान लो आपके उसके बैल हो सकते हैं या अन्य कोई जानवर हो सकता है, तो इनके उन जो आपने ये जो देख रहे हैं ये वाला जो एरिया जिसमें उसने उड़दों को रखा है उसके ऊपर से वो बैलों को चलाएगा और बहुत काफ़ी टाइम के बाद जब च-, बैल इसके ऊपर से चलते रहेंगे तो जो उड़द की फलियां होती हैं वो पे-, बैलों के पैरों की वजह से अपना जो फसल अवशेष है उससे अलग हो जाएंगी। दोस्तों जब थ्रेसिंग की क्रिया यानी फसल अवशेषों से दानों को जब जानवरों के द्वारा हटाया जाता है तब हम बोलते हैं वो थ्रेसिंग बाय एनिमल्स है। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं दोस्तों Threshing By Machine. तो देख सॉरी दोस्तों नेक्स्ट हम देख लेते हैं Traditional Method, यानी जो आपका मैनुअल method है और जो थ्रेसिंग बाय एनिमल्स है, इनको इनको Traditional Method क्यों कहा जाता है। तो दोस्तों ये जो दोनों विधियां हैं ये परंपरागत विधि कहते हैं।
इनको परंपरागत विधि क्यों कहते हैं? क्योंकि दोस्तों ये जो विधियां हैं ये प्राचीन समय से उपयोग में आती रही हैं। जैसे कि दोस्तों पहले के समय में क्या होता था कि मशीन नहीं होती थी, क्योंकि अगर आप क्योंकि मशीन का अगर उपयोग देखेंगे तो लगभग 100 या 200 साल से ही स्टार्ट हुई होंगी, लेकिन 200 साल से पहले भी तो कृषि होती आ रही है, तो उस समय भी फसल उगती होगी और जब फसल उगती होगी तो उनकी मंडाई यानी थ्रेसिंग तो होती ही होगी। तो थ्रेसिंग किस विधि से होती होगी? तो उनके पास दो ही ऑप्शन हैं, या तो वो मैनुअल तरीके से कर लें यानी अपने हाथों की सहायता से कर लें, या फिर एनिमल्स की सहायता से कर लें यानी Threshing By Animals. तो दोस्तों जब इन दो तरीकों से किया जाएगा यानी Manual Threshing और Threshing By Animals, तो दोस्तों उन्होंने क्या बोलेंगे? Traditional Method या परंपरागत method बोलते हैं। और दोस्तों जो आपका लास्ट वाला method है उसको हम मैं उसको हम थ्रेसिंग ऑफ मॉडर्न method कहते हैं, या आप ऐसे कह सकते हैं Threshing By Machine. Modern method क्यों कहते हैं? क्योंकि दोस्तों ये जो method है Threshing By Machine का, ये हाल फिलहाल में ही अपनाया गया है, यानी आप कह सकते हैं लगभग 200 सालों के आसपास से इसका उपयोग किया जा रहा है। हालांकि वर्तमान समय में देखें तो जो मशीनों से थ्रेसिंग होती है उसका उपयोग बहुत तेजी से बढ़ा है। क्यों बढ़ा है? क्योंकि दोस्तों जो आपकी मशीन होती है वो बहुत तेजी के साथ में और बहुत सफाई के साथ में आपकी जो फसल होती है उसको दानों से अलग कर देती है, या आप ऐसे कह सकते हैं कि आपका जो अनाज होता है उसको फसल अवशेषों से अलग कर देती है। तो दोस्तों इस विधि में मंडाई मशीनों की सहायता से की जाती है। जब फसल सूख जाती है तो उसको मशीनों में डाल दिया जाता है। मशीन बहुत तेजी के साथ और सफाई के साथ दानों को भूसों से अलग कर देती है। दोस्तों इसको आप डायग्राम में भी समझ सकते हैं। ये जो गेहूं का जो आप देख रहे हैं, ये किसान क्या करेगा, ये जो गेहूं के पौधे हैं या जो गेहूं के फसल अवशेष हैं इनको इस मशीन के अंदर डालेगा। दोस्तों जैसे ही मशीन के अंदर जाएंगी, ये जो आप ट्रैक्टर देख रहे हैं ये इसको घुमा रहा है मशीन को, तो ये इसमें अंदर लगे हुए ब्लेड इस ये वाला जो फसल अवशेष हैं इनको काट के क्या करेगा, भूसे को अलग कर देगा और वो दानों को अलग कर देगा। तो दोस्तों जब थ्रेसिंग मशीन से की जाती है तब हम उसको बोलते हैं Threshing By Machine. दोस्तों इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिए। वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद।